हेलो एवरिवन सारे स्टूडेंट्स का मैं स्वागत करता हूँ एजूफो टेक चैनल में स्टूडेंट्स जैसा कि आपको पता है यूपी पी सील जही की परिक्षा आज से स्टार्ट हो गई हैं और मैंने अभी सेंटर पे जाके अपडेट लिया बच्चों से तो मुझे अगर आपका 27 तारिक में पेपर है और जिनका भी पेपर है वो थोड़ा कंट्रूल सिस्टम को अच्छे तरीके से देख लें मैं समसकता हूँ डिप्लोमा का यह सब्जेक्ट नहीं है यह बीटी में भी नहीं आता है हमारा कंट्रूल सिस्टम लेकिन जितना हो सके आप पावर सिस्टम इस बार अच्छा आया है थोड़ा जनरेशन लेवल पर कुश्चन्स पूछे गए हैं कि जनरेशन के बारे में थोड़ा पार प्लांट के बारे में एक अच्छी तरीके से कुश्चन्स आएं है इस बार तो आप पावर सिस्टम को जब भी पढ़ें अच्छे लेवल थोढ़ा ज्याया था लास्ट इहर यह जो आया था नेट्वर्क ज्याद है ध्या सरकीट के विए थिँम इदा ऐसे tension कैंग़्छ्चां पूछ डिजिटल में जो gates के questions है वो भी उसमें पूछे गए है power electronics से बच्चों ने बताया 2-3 questions थे DC machine के question बताया synchronous motor का question बताया बच्चों ने कि इसे subjects को चुछ हुआ है measurement कमाया है और आपका AC fundamentals भी कमाया है ठीक है तो आप से थोड़ा सा request ही है मैं थोड़ा surprise कर देता हूँ आप सभी के लिए आप सब को क्या करना है अपना control system दरूर देख लेना और power system को अच्छे से पढ़के जाना है और machines तो आपका core subject है वो पढ़ी लीजेगा और क्या कहते है अपना जो आपका digital part है उसे थोड़ा neglect मत करिएगा इस बार digital part को यानि electronics part जो है आपका वो पूछा जा रहा है ठीक students तो I hope मेरी चोटी सी information आपके लिए काफी अच्छी होगी आपसे request है शाम की evening का भी update मैं आपको दे दूँगा अपने जैसे students मेरे एक दो students हैं उनका paper है जैसे साले 5 बिजे paper छुटेगा तो मैं आपको update दूँगा तो I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे like करें, share करें, subscribe करें और रात तक मैं कोशिश करूँगा जितने भी questions आएं उन्हें compile करके आपको दे दो ठीके students तो इसी के साथ आशा करता हूँ, आपका paper बहुत अच्छा हो आप काफी अच्छे से अपना paper करके आए और जाद से जाद आपारे बच्चों का selection हो, thank you so much guys, thank you